नमस्कार, भारत के पहले digital mobile news channel Metro TV में आपका स्वागत है। मैं हूं अनामिका। इस खास न्यूज बुलेटिन में खबरों का सिलसिला शुरू करने से पहले एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। रियो ओलंपिक का रंगारंग आगाज, ब्राजील के माराकाना स्टेडियम में फूका गया खेलों के महाकुंभ का बिगुल। निशानेबाज अभिनव बिंद्रा ने की भारतीय दल की अगुवाई। दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष स्वाति मालीवाल के खिलाफ एसीबी में शिकायत दर्ज, पद का दुरुपयोग करने का है आरोप, एसीबी अधिकारी ने की पुष्टि। जेडीयू नेता Sharad Yadav का विवादित बयान, कहा बेरोजगारी की वजह से सड़कों पर बड़े कावड़िए, मोदी सरकार को लिया आड़े हाथों। असम के कोकराझार जिले में हुए उग्रवादी हमले में चौदह की मौत, कई घायलों की हालत चिंताजनक, एक हमलावर के मारे जाने की पुष्टि, सेना ने संभाला मोर्चा। और विजय रूपाणी होंगे गुजरात के नए मुख्यमंत्री, राज्यपाल से मिलकर सरकार बनाने का पेश किया दावा, रविवार को होगा शपथ ग्रहण समारोह, पटेल आंदोलन के नेता हार्दिक पटेल ने जताई नाराजगी। दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष स्वाति मालीवाल की मुश्किलें फिर बढ़ सकती है। हाल ही में रेप पीड़िता का नाम उजागर करने पर स्वाति मालीवाल के खिलाफ दिल्ली पुलिस ने एफआईआर दर्ज की थी। अब स्वाति मालीवाल के खिलाफ एसीबी में शिकायत दर्ज हुई है। दरअसल दिल्ली के पूर्व मुख्य सचिव उमेश सहगल ने दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष स्वाति मालीवाल पर पद के दुरुपयोग का आरोप लगाते हुए उनके खिलाफ एसीबी में शिकायत दर्ज कराई है। एक वरिष्ठ एसीबी अधिकारी ने इसकी पुष्टि की है कि सहगल ने शिकायत दर्ज कराई है और इसको देखा जा रहा है। इससे पहले सहगल ने उपराज्यपाल नजीब जंग को पत्र लिखकर आरोप लगाया था कि मालीवाल ने एक निजी क्लब को कारण बताओ नोटिस जारी कर पद का दुरुपयोग किया। घाटी में एक बार फिर हिंसा भड़क गई है। देर रात सुरक्षा बलों की फायरिंग में तीन लोगों की मौत हुई है। कश्मीर घाटी के कई हिस्सों में प्रदर्शन के बाद ये हिंसा भड़की है। बड़गाम जिले के चदूरा और खान साहिब इलाके में दो लोग मारे गए हैं, जबकि सोपोर जिले में भी सुरक्षा बलों के साथ झड़प में एक की मौत हुई है। पिछले चार हफ्तों में सुरक्षा बलों की फायरिंग में चौवन लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि तीन हजार से ज्यादा लोग घायल हुए हैं। पैलेट गन की वजह से सौ से ज्यादा लोगों के आंखों की रोशनी चली गई है। दो अगस्त को केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में सबमिट की गई इस रिपोर्ट में कहा था कि कश्मीर में 8 जुलाई से शुरू हुई हिंसा में 3 अगस्त तक कुल आठ सौ बहत्तर घटनाओं में बयालीस नागरिकों की मौत हुई, जबकि दो हज़ार छह सौ छप्पन नागरिक जख्मी हुए हैं। जयपुर कांग्रेस ने राजस्थान में गायों के मरने और खराब स्थिति के लिए बीजेपी सरकार को जिम्मेदार ठहराया है। जिला कमेटी ने गायों की रक्षा के लिए शनिवार को पहले एक महाआरती और इसके बाद गोरक्षा पदयात्रा आयोजित किया है। इसका नेतृत्व जिला अध्यक्ष प्रताप सिंह खचरियावास नगे पांव करेंगे।
बताते चले कि हिंगोनिया गोजातीय पशु पुनर्वास केंद्र में बीते कुछ दिनों में कई गायों की मौत हो चुकी है। इसे देखते हुए जिला कमेटी ने बीमार गायों के बचाव के लिए अभियान चलाने की मांग की है। जयपुर कांग्रेस अध्यक्ष प्रताप सिंह खचरियावास ने कहा कि हिंगोनिया गौशाला में हर दिन सैकड़ों गायों की मौत हो रही है, जिससे कांग्रेस आहत है और इसके विरोध में गोरक्षा यात्रा निकाली जाएँगी। जेडीयू नेता Sharad Yadav ने देश में बेरोजगारी बढ़ने की तुलना कांवड़ियों की भीड़ से करके विवाद खड़ा कर दिया है। दरअसल कानपुर में जेडीयू की रैली के लिए पहुँचे Sharad Yadav ने कहा कि देश में बेरोजगारी बढ़ी है, जिसका उदाहरण कांवड़ियों की बढ़ती भीड़ से साफ-साफ देखा जा सकता है। Sharad Yadav ने ये बयान घाटमपुर में जेडीयू की जनसभा से पहले सर्किट हाउस में दिया। शरद ने कहा कि कांवड़ियों की भीड़ देखकर अंदाजा लगाया जा सकता है कि देश में कितनी बेरोजगारी है। इनके पास काम होता तो ये सड़कों पर नहीं दिखते। उत्तर प्रदेश में चुनावी गठबंधन पर शरद ने कहा कि उनकी समाजवादी पार्टी या किसी और पार्टी किसी के साथ गठबंधन नहीं करेगी। सपा को बिहार में परख चुके हैं, इसलिए किसी सूरत में उसके साथ गठबंधन नहीं होगा।
अभी अभी ये जो ये जो कोई त्योहार होता है जिसमें ये कांवरिए बड़े पैमाने में निकलते हैं, सावन वाला, यानी हालात जो है वो सड़कों जो है वो इस सावन के त्यौहार में जो पानी ढालने वाले हैं, सबसे बड़ा नज़ारा बेकारी बेरोजगारी का वहाँ देख सकते हैं आप। बड़ी भीड़ बढ़ रही है, कांवरिए, वो इतनी बड़ी भीड़ नहीं होती यदि लोगों को काम होता तो।
वैष्णो देवी मंदिर के पास लैंडस्लाइड के दौरान चट्टान गिरने से चार लोगों की मौत हो गई, वहीं सात लोग जख्मी हुए हैं। मरने वालों में एक बच्चा और एक महिला शामिल है। पुलिस ने बताया कि ये घटना अर्धकुंवारी मंदिर के पास हुई, जिसमें एक शख्स की मौत मौके पर ही मौत हो गई है। वहीं ज्यादातर श्रद्धालुओं को सिर में चोटें आई हैं। जिस जगह ये लैंडस्लाइड हुआ है वहां से वैष्णो देवी मंदिर करीब 6 किलोमीटर दूर है। घायलों को कटरा के कम्युनिटी हेल्थ सेंटर में एडमिट कराया गया है। आपको बता दें कि घटना उस वक्त हुई जब श्रद्धालु मां वैष्णो के दर्शन के लिए गुफा की ओर बढ़ रहे थे। अमेरिका में प्रेसिडेंशियल इलेक्शन के लिए कैंपेनिंग का दौर जारी है। डेमोक्रेटिक पार्टी के हिलेरी क्लिंटन और उनके opponent Republican Donald Trump voters को लुभाने की कोई कसर बाकी नहीं छोड़ रहे। कैंपेनिंग के इसी दौर में एक स्पीच के दौरान हिलेरी क्लिंटन अपने ओपोनेंट डोनाल्ड ट्रंप को हस्बैंड बता बैठी। हालाँकि वो हस्बैंड शब्द नहीं बोल पाई और खुद को फौरन संभालते हुए कहा, मेरे ओपोनेंट इसी बारे में बात कर रहे हैं। इसके बाद उन्होंने काफी संभल कर आगे की बात कही। उन्होंने अपनी और ट्रंप की पॉलिसीज में अंतर को लेकर रिपोर्ट्स को जानकारी दी। बता दें कि हिलेरी के पति का नाम बिल क्लिंटन है। बिल खुद दो बार यूएस प्रेसिडेंट रह चुके हैं। केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने इस्लामाबाद में सार्क सम्मेलन के दौरान पाकिस्तान के रवैये को लेकर कल राज्यसभा में बयान दिया।
बैठक के बाद भोज में शामिल न होने को लेकर गृह मंत्री ने कहा कि उन्होंने इस्लामाबाद में भारत की मर्यादा को ध्यान में रखते हुए वही किया जो उन्हें करना चाहिए था। राजनाथ ने बताया कि पाकिस्तान के गृह मंत्री चौधरी निसार अली खान ने सबको दोपहर के भोज पर आमंत्रित किया था, लेकिन बैठक के तत्काल बाद वह अपनी गाड़ी में बैठकर चले गए थे। गृह मंत्री ने कहा कि इसके बाद उन्होंने भी भारत की मर्यादा को ध्यान में रखते हुए वही किया जो उन्हें करना चाहिए था। राजनाथ दोपहर के भोज में शामिल हुए बिना स्वदेश लौट आए। गृह मंत्री ने कहा कि वहां मेरे साथ मर्यादित व्यवहार हुआ या नहीं, इस बारे में कहने में मुझे संकोच होता है। उन्हें जो करना था वह किया, मुझे कोई शिकायत नहीं है। सऊदी अरब में फंसे भारतीयों के बीच सऊदी के डायरेक्टर जनरल और भारत के विदेश राज्य मंत्री वी के सिंह कल जब जेदा में फंसे वर्कर से मिलने सोजेक्ट्स कैंप जेदा पहुंचे तो उनमें खुशी की लहर दौड़ गई। वहां मौजूद लोगों ने वी के सिंह जिंदाबाद, नरेंद्र मोदी जिंदाबाद, सुषमा स्वराज जिंदाबाद के नारे लगाने शुरू कर दिए। वहीं कुछ फंसे भारतीय वर्कर ने भारत लौटने से इनकार कर दिया। आठ महीने से सैलरी नहीं मिलने के कारण जेदा में फंसे कामगार भारी कर्ज में डूबे हुए हैं। जेदा में फंसे राजस्थान के कुमान सिंह ने कहा कि सरकार ने हमारी मदद की और वीके सिंह साहब यहां आए, इसलिए उनको हम शुक्रिया कहते हैं, लेकिन आठ महीने से हमें सैलरी नहीं मिली और हम और हमारे घर वालों के ऊपर लाखों रुपए की उधारी है, इसलिए ऐसी हालत में घर लौटना संभव नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार से कहा कि दूध में मिलावट करने वालों को उम्र कैद जैसी कड़ी सजा देने का कानून बनाने पर विचार करे, क्योंकि दूध का सेवन बच्चों समेत लोगों का एक बड़ा समूह करता है। कोर्ट ने स्वामी अच्युतानंद तीर्थ समेत अन्य द्वारा दाखिल जनहित याचिकाओं पर यह फैसला दिया। याचिका में कहा गया था कि दिल्ली, उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा और राजस्थान में बड़े पैमाने पर मिलावटी दूध का गोरख धंधा चल रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में सरकार को कई अन्य निर्देश भी दिए हैं। पिछले चार वर्षों से सरकार को खाद्य सुरक्षा एवं मानक अधिनियम 2006 में बदलाव करने के लिए कहने के बावजूद कोई नतीजा सामने न आने पर कोर्ट ने ये निर्देश दिए। स्पेनिश ट्रेन टेल्गो अपने दूसरे परीक्षण के दौरान शुक्रवार को दिल्ली से मुंबई के लिए रवाना हुई। ये ट्रेन नई दिल्ली रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म नंबर एक से दोपहर दो बजकर छियालीस बजे मुंबई के लिए रवाना हुई। आधुनिक सुविधाओं वाली टेल्गो का एक अगस्त को भी परीक्षण हुआ था। परीक्षण के दौरान रतलाम के आगे पटरियों के नीचे से मिट्टी बह जाने के कारण ये ट्रेन एक घंटा चालीस मिनट की देरी से मुंबई पहुंची थी। रेलवे दूसरे परीक्षण को सफल बनाने की कोशिश में जुटा है ताकि ट्रेन समय से मुंबई पहुंच सके। रेलवे बोर्ड ने दिल्ली से मुंबई के बीच पड़ने वाले स्टेशनों को जरूरी सुविधाओं की सूचना भेज दी है। इसमें ट्रेन के पहुंचने का टाइम टेबल भी मौजूद है, जिससे परीक्षण के दौरान किसी भी तरह की परेशानी से बचा जा सके। पिछले परीक्षण में ट्रेन को कई जगह पटरी खाली होने का इंतजार करना पड़ा था, जिसे बचने की भी भरसक कोशिश की जा रही है।
वर्तमान में कॉमेडी शो मजाक मजाक में निर्णायक की भूमिका निभा रहे पाकिस्तान के पूर्व तेज गेंदबाज सोहेब अख्तर ने बताया कि वह जब भी भारत आते हैं तो बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान के परिवार से मुलाकात करने के लिए उनके घर जरूर जाते हैं। ये बात खुद सोहेब ने कही। शोहेब ने कहा कि जब भी मैं भारत में होता हूं तो अक्सर सलमान खान के घर जाता हूं। मैं सलमान से नहीं बल्कि उनके माता-पिता से मिलने जाता हूं। वह अद्भुत व्यक्ति है और मैं हमेशा से सलमान और उनके भाई का प्रशंसक हूं कि वह अपने माता-पिता का कितना सम्मान करते हैं। शोएब ने कहा, उनसे मिलने कोई भी जाता है, वे उनका खुशी से स्वागत करते हैं। वे काफ़ी मददगार और महान लोग हैं। इस न्यूज़ बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। ताज़ा तरीन खबरों को जानने के लिए जुड़े रहिए मेट्रो टीवी से। नमस्कार।